जीवन स्मॉल फाइनस बैंक शॉर्टर में भी आपको 30% का रिटन दे सकता है और अपने करेंट प्राइस 60 रुपीज से एक अच्छी खासी रैली दिखाने के लिए तैयार है और रैली के पीछे सबसे बड़े कारण बन रहे हैं बैंक की लगाता सुधर्तिवी परफॉर्मे बैंक ने डाटा रिलीस किया है उसके एसाब से भी देखा जाए तो बैंक की परफॉर्मेंस शांदार इस समय चल रही है और क्यूएन कौर्टर के अंदर जो बैंक ने परफॉर्मेंस करी है वो कहीं न कहीं यह बता रहे है कि इस साल बैंक के जो प्रॉफिट है वो रिकोर कियों में मैं आपके साथ यही सब डिसकस करने वाला हूं किन कारवनों से उजीवन स्मॉल फाइनस बैंक के शेयर में एक शौट ट्रम में बड़ी रैली दिखाई दे रही है उजीवन स्मॉल फाइनस बैंक देखा जाए तो इससे में लगबग 661 ब्रांच ऑपरेट कर रहा है उजीवन स्मॉल फाइनस बैंक की ग्रोश लोन बुक जो है वो लगबग 25,326 करोड रुपे की है जो की देखा जाए तो लगबग 30% ग्रोई है येर ओन येर बेसिस पर बैंक का ग्रोश ओन नपीए 2.4% है जो की 5.9% से डियूर्स होता हुआ आ रहा है नेट नपीए बैंक का लगबग निल सा दिखाई देता है 0.06 इससे में बैंक का नेट नपीए जो की ये बता रहा है कि बैंक इससे में काफी अच्छी इस्थिती में दिखाई दे रहा है बैंक की ओवरोल लोन बुक का 59% हिस्सा माइक्रो ग्रूप लोन से आता है जहां पर बैंक जो है 21% का इंट्रेस्ट चार्ज करता है जो की देखा जाए तो इंडरिस्ट्री में काफी जादा है बैंक का इंडिविजुल सेगमेंट से 14% का लोन बुक है MSME सेगमेंट से बैं जाए तो परकुरे जो बैंक को लाउन बुक है वह लगवग 19.1% का बैंक कौ को इंट्रेस्ट बोंगा मुल रही जो कि अगर बन को कंपरीजन में धार दो तो काफी बड़ा interest rate bank को यहाँ पर मिल रहा है अधर bank के comparison में. bank का cost of fund लगबख 7.2% का है, bank का net interest margin लगबख 9% के उपर है, 9.2% का समय bank का net interest margin है, क्योंकि देखा जाए तो bank को जो yield मिल रही है, loan के उपर जो loan book है bank की, वो 19.1% की मिल रही है, जिसके कारण bank का net interest margin industry में काफी अच्छा है, bank के deposit में जैसा मैंने आपको बताया, काफी अच्छी growth है, अब bank का retail deposit भी काफी तेजी से बढ़ रहा है, और bank की overall deposit में retail deposit का काफी बढ़ा हिस्सा है, देखा जाए तो 10,970,10,970 करोड रुपे retail term deposit से आ रहे हैं, जो की overall deposit bank की इस समय 26,660 करोड रुपीज की है, कि मैं आपको bank के बारे में और बताता हूँ, जो bank का micro group loan है, जो 59% bank की over loan loan book का हिस्सा है, तो average ticket size अगर देखा जाए, तो मात्र 54,000 रुपे का है, 54,000 रुपीज के आसपास है, जो की ये बता रहा है कि bank की जो loan book है, उसमें कोई बड़ा risk यहाँ पर नहीं है, क्योंकि bank ने अपने loan को छोटे छोटे amount में ही बाटा हुआ है, बात करते हैं, ये bank किस तरीके से short term में एक अच्छा कासा return देने के लिए तयार हो रहा है, दरसल देखा जाए, तो bank की अगर total income, Q1 quarter के अंदर देखी जाए, इस financial year के लगबफ 1464 करोड रुपीज की रही, 1464 करोड रुपे की bank की total income रही, उस पर bank का अगर हम net profit देखें, तो 324 करोड रुपीज का bank का net profit रहा, अगर हम financial year 2024 की बात करें, इस financial year की बात करें, तो bank की total income, जिस हिसाफ से bank के अंदर growth चल रही है, इस हिसाफ से bank की total income लबबख 6500 करोड रुपीज के आसपास आती वी दिखाई दे रही है, और अगर हम same margin की इसाफ से बात करें, तो bank का net profit लगबख यहां से 1495 करोड रुपीज के आसपास जाने की उमीद है, इस condition में अगर देखा जाए, तो bank का इस financial year के अंदर EPS लगबख 7 रुपीज के आसपास का हो सकता है, जिसके कारण इस bank की return on equity यहां पर 27% के आसपास की दिखाई दे रही है, जो की काफी अच्छी है इंडस्ट्री में, अब आप देखी जिस तरीके से bank ने FY23 के अंदर performance करी, और उस समय जो bank की book value लगबख 30 रुपीज 50 पैसे की थी FY23 के अंदर, और bank की return on equity भी लगबख 28% के आसपास की रही, इस bank ने higher side पर 60 रुपीज का price दिखाया है, तो देखा जाए तो bank को लगबख 3 का multiple मिला है FY23 की book value के अधार पर, अगर हम इसी गणित को लगा कर देखें, तो financial year 2024 के लिए, इस financial year के लिए, जब bank का EPS 7 रुपे के आसपास का होगा, उस condition में bank की book value लगबख 26 रुपीज के आसपास की दिखाई दे रही है, और अगर आप 26 रुपीज को 3 से multiply करें, तो bank का target price 78 रुपीज का निकल कर आता है, तो इस price के हिसाब से भी बैंक आपको 30% का return दे सकता है, इस financial year के अंदर ही, तो ओवर साइट की भी बात करें, तो bank अपनी price to book के, लगबख 2 के multiple पे, 2 के multiple पे आपको मिल सकता है, उस condition में अगर देखा जाए, तो लगबख bank 78 रुपीज का आपको target दिखाई दे सकता है, जीवनी small finance bank के share में, ये strategy आपको एक अच्छा कासा मुनाफ़ा बनवा सकती है, क्योंकि इस strategy में technical analysis नहों के, देखा जाए तो bank का fundamentally analysis है, जो bank जिसे साब से performance दे रहा है, जिसे साब से bank के asset quality है, वो कहीं न कहीं bank को यहाँ पर तेजी दे रहे हैं चलने के लिए, उमीद करता हूँ, आज का ये video आपको जीवनी small finance में profit बनाने में काफी मदद करेगा, कल आपके साथ फिर एक नई video के साथ मिलते हैं, और आपके पास अगर कोई share हो, जिस पर आप video बनवाना चाहते हैं, उसे लिख कर मुझे जरूर बताईएगा, नमस्कार,